गाइस स्टार्ट करते हैं पेपर वन के पहले टॉपिक से। डिस्कस करेंगे बीर चिला राय के बारे में। बीर चिला राय के बारे में 1510 से लेकर 1571 के पीरियड में ये हमें देखने को मिले थे बीर चिला राय जी। और ये एक बहादुर योद्धा थे, एक ब्रेव वॉरियर थे और आसाम कोच रॉयल डायनेस्टी के, आसाम के जो कोच शाही वंश जो थे उसके ये सेनापति थे, उसके जनरल थे। और ये कामता साम्राज्य जो है, कामता साम्राज्य असम का, उसके राजा नारा नारायण के छोटे भाई थे ये। तो यहां पर आपको कोच रॉयल डायनेस्टी अगर पूछ लिया जाए, कोच रॉयल डायनेस्टी जो है वो कहाँ की है, तो आसाम आपको ध्यान में रखना है, फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपको कामता किंगडम, कामता साम्राज्य ध्यान में रखना है कि कामता साम्राज्य जो है वो कहाँ का है, तो आसाम आपको ध्यान में रखना है। इस टॉपिक से रिलेटेड ये वाले इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या फिर बीर चिला राय से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि बीर चिला राय जी जो थे वो किस पर्टिकुलर डायनेस्टी के सेनापति थे, जनरल थे, तो आसाम की कोच रॉयल डायनेस्टी या कोच शाही वंश के ये सेनापति थे। ठीक है, तो ये वाली चीज है, बेसिक सी चीज जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। अब ऑस्ट्रेलिया के oldest aboriginal rock art के बारे में बात करेंगे। ऑस्ट्रेलिया की सबसे पुरानी आदिवासी शैल कला के बारे में डिस्कस करेंगे। बताया जा रहा है कि अभी रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया आदिवासी कलाकारों द्वारा सत्रह हजार, सत्रह हजार साल पहले बनाई गई एक कंगारू पेंटिंग हमें देखने को मिल रही है। सत्रह हजार साल पहले बनाई गई एक कंगारू पेंटिंग है, उसको ऑस्ट्रेलिया की सबसे पुरानी अक्षुण्ण राक कला यानी कि ओल्डेस्ट इंटैक्ट रॉक आर्ट के तौर पर इसकी पहचान की गई है, राइट। इसको आइडेंटिफाई किया गया। सत्रह हजार से ज्यादा साल यानी कि सेवनटीन थाउजेंड ईयर्स से ज्यादा ईयर्स पुरानी कंगारू की एक पेंटिंग अभी ऑस्ट्रेलिया में मिली है। और पश्चिम ऑस्ट्रेलिया, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की जो किम्बरले, किम्बरले रीजन जो है इसका, किम्बरले रीजन, तो वहां पर एक रॉक शेल्टर के ढालू छत पर यानी कि स्लोप सीलिंग हम लोग को रॉक शेल्टर की देखने को मिल रही है, यानी कि वो रॉक जो है वो स्लोपी टाइप का हम लोग को नजर आता है, राइट। तो इस पर दो मीटर लंबी यानी कि छह फीट की ये कलाकृति बताई जा रही है और ये अर्ली नेचुरलिस्टिक स्टाइल में पेंट की गई है, प्रारंभिक प्राकृतिक शैली में इसको चित्रित किया गया है। और इस शैली में अक्सर जानवरों के वास्तविक आकार को चित्रित किया जाता है। तो ऐसी जो शैली होती है ना, यानी कि इस प्रकार की जो पेंटिंग्स वगैरह होती है उसमें लाइफ साइज, यानी कि जितने साइज का एनिमल होता है तो उतने ही, यानी कि जितना बड़ा एनिमल है उतनी ही बड़ी पेंटिंग जो है वो तैयार की जाती है इस प्रकार की आर्ट में, राइट। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आप लोग को ऑस्ट्रेलिया के बारे में जानकारी होनी चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया में इस प्रकार की पेंटिंग मिली, मिली है, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड काफी कम क्वेश्चन आते हैं civil services में, और ये जो क्वेश्चन होते हैं वो Current Affairs से एसोसिएटेड होते हैं, तो इसलिए आर्ट से रिलेटेड Current Affairs में कोई भी चीज अगर आ रही है तो उसको आप थोड़ा सा ध्यान में देखा करो, राइट। अब पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ दो ही टॉपिक्स थे, अब हम डिस्कस करेंगे पेपर टू के टॉपिक्स को। जल शक्ति अभियान कैच द रेन की यहां पर बात हो रही है। ये बेसिकली अभियान जो है ये जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा, जल शक्ति मिनिस्ट्री के द्वारा इसको शुरू किया गया है, और इसके तहत बताया जा रहा है कि हंड्रेड डेज का कैंपेन है, हंड्रेड दिनों का अभियान ये हमें देखने को मिल रहा है। और इसके तहत आसपास के जितने भी वाटर सोर्सेज हैं, जल स्रोत जितने भी आसपास के हैं, उनकी सफाई की जाए और रेन वाटर को कंजर्व करने के लिए उनको बनाया जाए, वर्षा जल के संरक्षण के लिए उनको बनाया जाए। तो इसके लिए ये सौ दिन का अभियान हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि आसपास का जो एरिया है ना जहां पर रेन वाटर कलेक्ट हो सकता है, बट अभी वो गंदा है क्योंकि बारिश हुई नहीं तो गंदा हो गया। तो बताया जा रहा है कि ऐसे जो सोर्सेज हैं जहां पर वाटर के सोर्सेज जहां पर वाटर कलेक्ट होता है तो उसकी साफ सफाई करवा दी जाए, जिससे कि जो रेन वाटर जो है वो यहाँ पर कंजर्व कर सके, हम लोग इसको इकट्ठा कर सके, राइट। तो ये इस प्रकार का इनिशिएटिव जल शक्ति मिनिस्ट्री का हमें देखने को मिल रहा है। इनिशिएटिव का नाम याद रखना, कैच द रेन, ठीक है, ये कैच द रेन इनिशिएटिव है। अब बात करेंगे काफी इंटरेस्टिंग से एक टॉपिक के बारे में, खुजली घर की यहां पर बात हो रही है। खुजली घर, तो यहां पर एक चीज ध्यान में रखना, खुजली, खुजली घर जो है ये नागालैंड के अंदर काफी ज्यादा हमें देखने को मिलता है, खुजली घर, राइट। खुजली होती है, खुजाते हैं जैसे, तो वो खुजली घर की बात हो रही है, राइट। तो ये स्थानीय तौर पर हमें देखने को मिलता है, एक पाई जाने वाली एक खुजली पैदा करने वाली लकड़ियों से बनाया जाता है, राइट। एक ट्रायंगुलर केज होता है, एक पिंजरा टाइप का होता है, ये ट्रायंगुलर केज हम लोग को देखने को मिलता है, और इसको उन लकड़ियों से तैयार किया जाता है जिन लकड़ियों को टच करने पर खुजली होने लगती है। कुछ कुछ होती है ना प्रॉपर्टीज प्लांट्स की कि उसको उसको टच कर लिया तो खुजली होने लगती है, तो वैसी एक लकड़ी से इसको बनाया जाता है। और बताया जा रहा है कि अपराधों पर रोक लगाने के लिए सजा की एक पारंपरिक रूप हम लोग को ये देखने को मिलती है, यानी कि ट्रेडिशनल फॉर्म है ये पनिशमेंट का, राइट, कि क्राइम वगैरह पर रोक लगाने के लिए ये मतलब इस तरीके से जो क्रिमिनल्स वगैरह होते हैं उनको इस पिंजरे के अंदर डाल दिया जाता है और उनको सजा दी जाती है कि जिससे वो परेशान होते रहे, उनको हमेशा खुजली होती रहे, राइट। और नागालैंड के कुछ गांव में सजा के इस रूप को पुनर्जीवित किया जा रहा है, दोबारा से इसको शुरू किया जा रहा है, इस प्रकार की पनिशमेंट को दोबारा से रिवाइव किया जा रहा है नागालैंड के अंदर। तो आपको ध्यान में रखना ये खुजली घर जो है वो नागालैंड की एक पारंपरिक जो है वो सज, मतलब सजा का एक पारंपरिक रूप है, ठीक है। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। इसके अलावा इन खुजली वाले पिंजरों को नागा भाषा में, नागामीज में इनको खुजली घर कहा जाता है, ठीक है। और हालांकि हर एक नागा समुदाय में इसका अलग नाम हम लोग को देखने को मिलता है, जो अलग-अलग नागा कम्युनिटीज है ना, वो उन लोग अलग-अलग इसका नाम जो है वो रखती हैं। और नागालैंड की प्रमुख जनजाति में से एक औस, औस करके एक कम्युनिटी है, राइट, मेजर ट्राइब हम लोग को नागालैंड की देखने को मिलती है, वो इस पर्टिकुलर टाइप के घर को शीकी कहती है, शीकी, शीकी इस प्रकार के घर को कहती है। और दूसरी अलग-अलग कम्युनिटी के अलग-अलग नाम है, राइट। और इस पिंजरे को आमतौर पर गांव में, राइट, मोरंग या कुंवारों के वासगृह के सामने या किसी एक मुख्य स्थान पर रखा जाता है, जिससे कैदी को पूरा गांव देख सके। यानी कि पिंजरे को गांव के बीच में रख दिया जाता है, जिससे कि आता जाता व्यक्ति उस कैदी को देख सके और गांव के लोग जो है वो डरे कि अगर वो किसी प्रकार का गुनाह करते हैं, क्राइम वगैरह करते हैं, तो उनको इस पिंजरे में बैठा दिया जाएगा और फिर वो सामने वाला व्यक्ति जो है वो खुजली होती रहेगी उसको, यानी कि परेशान होता रहेगा खुजली के कारण, राइट। तो इस प्रकार की सजा नागालैंड के अंदर दी जाती है और पारंपरिक ट्रेडिशनल फॉर्म वाली सजा है। तो ये तो ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट सवाल उठता है UPSC पर्सपेक्टिव से। अभी की जो हमने बात करी वो UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और state civil services point of view से भी इंपॉर्टेंट है, बट ज्यादातर जो क्वेश्चन फंसेंगे वो कहां कहां से फंसेंगे कि ये कौन सी ऐसी लकड़ी है जिसके कारण से ये खुजली होती है। तो ये जो पिंजरा होता है मसांग फंग, मसांग फंग आपको ध्यान में रखना है, ये एक लकड़ी, कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि मसांग फंग जो है वो क्या है, तो ये एक लकड़ी है, ऐसी लकड़ी है कि जिसको टच करते हैं तो खुजली होने लगती है, राइट। तो ये वाली चीज है। और स्थानीय पेड़ है ये, और इसके छुए जाने पर त्वचा में जलन होने लगती है, खुजली होने लगती है, इरिटेशन होने लगती है, राइट। और हालांकि जो पाम होता है ना हमारा पाम, हाथ की हथेली वगैरह जो होती है, उस, उस पर ऐसी ये खुजली नहीं होती है, राइट। और जो लोग हालांकि इसको बनाते हैं, इस प्रकार के पिंजरे को बनाते हैं, उनको केयरफुल रहना पड़ता है। तो ये वाली चीज है, इसके बारे में आप लोग को जानकारी होनी चाहिए। अब बात हो रही है centre of excellence in gaming के बारे में। बताया जा रहा है कि ministry of information and broadcasting ने कोलैबोरेशन किया है आईआईटी बॉम्बे के साथ और डिसाइड किया है कि centre of excellence in gaming और गेमिंग से रिलेटेड जो दूसरे एरियाज हैं उनका एक सेंटर जो है वो तैयार किया जाएगा, सेंटर ऑफ एक्सेलेंस तैयार किया जाएगा। तो इससे देखकर हमें ये लग रहा है, और कुछ समय पहले ही हमने टॉयकथॉन के बारे में भी डिस्कस किया हुआ है, अभी हम लोग को टॉय फेयर भी देखने को मिला, अभी कुछ दिनों पहले हमने इसके बारे में चर्चा करी थी, बात करी थी, याद आ रहा है कि नहीं? तो इन सब चीजों को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि हम हमारी कंट्री के अंदर गेमिंग कल्चर को भी या फिर गेम्स वगैरह हमारी कंट्री के अंदर बनाएं इनोवेटर्स, तो उसको भी हम लोग प्रमोट कर रहे हैं। तो ये वाला पॉइंट भी आप लोग को थोड़ा सा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ध्यान में रखना है और प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी ध्यान में रखना है।
अब बात करेंगे आसियान इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में, AIIB के बारे में। तो AIIB के बारे में पहले भी कई बार मैं आप लोग को पढ़ा चुका हूं, बट फिर से एक बार जिन स्टूडेंट्स को पढ़ा चुका हूं उनका रिवीजन हो जाएगा और जो अपने नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं उनको पढ़ने को मिल जाएगा फिर से। तो केंद्र ने अभी 304 मिलियन यूएस डॉलर का एक एग्रीमेंट AIIB के साथ साइन किया है और आसाम के अंदर पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क के लिए ये साइन किया गया है कि आसाम में स्मूथ इलेक्ट्रिसिटी फ्लो जो है वो बरकरार रहे, इसलिए पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क जो है वो इस पैसों से 304 मिलियन यूएस डॉलर से बनाया जाएगा। फंड यूटिलाइज किया जाएगा Assam infra, infra state transmission system enhancement, uh, project पर। इस प्रोजेक्ट पर जिसका एम यही है रिलायबिलिटी, कैपेसिटी और सिक्योरिटी पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क की आसाम के अंदर बनी रहे, यानी कि विश्वसनीयता, क्षमता और सुरक्षा में सुधार करने के उद्देश्य से कि आसाम के अंदर जो पावर ट्रांसमिशन नेटवर्क है उसमें सुधार करने के पर्पस के लिए ये प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिलता है और इसी प्रोजेक्ट में AIIB का पैसा जो है वो लगाया जा रहा है। अब बात करते हैं मेनली जिससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे, AIIB के बारे में बात करते हैं। आसियान इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की बात हो रही है। मल्टीलेटरल डेवलपमेंट बैंक है, कौन सा बैंक है? डेवलपमेंट बैंक, कि डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट के लिए ये बैंक फंड जो है वो प्रोवाइड कराता है, लोन प्रोवाइड कराता है। मेन मिशन क्या है इसका? To improve social and economic outcomes in Asia and beyond. Asia और एशिया के बाहर के क्षेत्रों में, अ, डेवलपमेंट हो, सोशल और इकोनॉमिक रिजल्ट हो निकले, कि वहां पर डेवलपमेंट होगा तो सोशल डेवलपमेंट कैसे होगा, वहां के लोगों को अच्छी सुविधा मिल जाएगी, ठीक है, तो ये सोशल डेवलपमेंट हो गया। इकोनॉमिक डेवलपमेंट कैसे हो गया कि कहीं पर भी ये पैसे अगर दे रहा है किसी चीज को, किसी प्रोजेक्ट को शुरू करने के लिए, तो उस कंट्री के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा, राइट, रेवेन्यू जनरेशन का काम होना शुरू हो जाएगा उस कंट्री के अंदर। तो अल्टीमेटली ये कंट्रीज की मदद करता है इस प्रकार से डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स के लिए। और इसमें, अ, जब इसको शुरू किया गया था तो 57 इसके मेंबर्स थे जिनके द्वारा इसको शुरू किया गया था, राइट। और इसके फाउंडिंग मेंबर्स जो हमें देखने को मिलते हैं, इसका हेडक्वार्टर जो है वो बीजिंग में है। जनवरी 2016 से इसने काम कार्य करना अपना शुरू कर दिया है। इसका मेन एम क्या है, मैंने आपको बताया, by investing in sustainable infrastructure and other productive sector it aims to connect people, services and markets that over time will impact the lives of billions and build a, uh, better future. कि ऐसे क्षेत्रों में, ऐसे सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्रों में या ऐसे प्रोडक्टिव क्षेत्रों में इन्वेस्ट करना, निवेश करवाना कि जिसके चलते वहां के रहने वाले जो लोग हैं उनको फायदा मिले, उनको बेहतर सर्विसेज मिले, बेहतर सेवाएं मिले, आने वाले समय में मार्केट बढ़े, बढ़े और ओवरऑल आने वाले समय में फ्यूचर में अच्छी लाइफ जो है वो लोग जिए और काफी सारे लोगों को एक अच्छी सर्विस, अच्छी लाइफ जो है वो मिल सके। तो इस उद्देश्य से ये काम करती है Asian infrastructure and investment bank. इसकी मेंबरशिप की बात करें गाइस तो मोर देन 100 मेंबर्स हैं इसके आज की रेट में।
14 जो है वो जी ट्वेंटी नेशंस के हम लोग को देखने को मिल रहे हैं ए आई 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 बी के मेंबर के तौर पर, और फ्रांस, जर्मनी, इटली और यूके इसमें शामिल है। और इसके वोटिंग राइट्स की बात करें गाइस तो देखो वोटिंग राइट्स जिस पर्टिकुलर कंट्री ने इस बैंक में ज्यादा शेयर अपना इन्वेस्ट किया है, डाला है, तो उस पर्टिकुलर कंट्री के पास वोटिंग राइट्स भी ज्यादा होते हैं, राइट। जैसे कि यहां पर, अ, एक वोट की वैल्यू एक नहीं होती है, वो वोट की जो वैल्यू होती है वो किसके ऊपर आधारित होती है, शेयर्स के ऊपर आधारित होती है, राइट, कि किस पर्टिकुलर कंट्री का ज्यादा दबदबा होगा इस प्रकार से। तो चाइना के पास लार्जेस्ट शेयर है इसके, तो शा-, चाइना सबसे बड़ा शेयर होल्डर है, 26.61% का शेयर होल्डर चाइना है, 26.61% का, राइट। और उसके बाद शेयर है, फिर उसके बाद आती है इंडिया 7.6% से, फिर आती है रशिया 6.01% से, और फिर आती है जर्मनी 4.2% के साथ, राइट, इसके शेयर्स के तौर पर। और रीजनल मेंबर जो है वो इसके 75% टोटल वोटिंग पावर जो है वो इस बैंक के अंदर रीजनल मेंबर्स की होती है। तो ये वाली चीज यानी कि इस क्षेत्र के जो क्षेत्रीय सदस्य जो है उनकी कुल मतदान शक्ति जो है वो 75% की इसकी हमें देखने को मिलती है। और वेरियस ऑर्गन्स और भी कौन से कौन से ए आई आई बी के हम लोग को देखने को मिलते हैं, जैसे कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है। बोर्ड ऑफ गवर्नर के अंदर हम लोग को एक गवर्नर देखने को मिलते हैं, एक ऑल्टरनेट गवर्नर देखने को मिलते हैं जो कि हर एक मेंबर कंट्री के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। और गवर्नर और ऑल्टरनेट गवर्नर जो होते हैं वो अपॉइंटिंग मेंबर के प्लेजर पर सर्व करते हैं, मतलब जिन्होंने इनको अपॉइंट किया है, यानी कि जिस भी कंट्री ने अपने गवर्नर को अपॉइंट किया है, तो जैसा वो कंट्री चाहेगी कि जितने समय तक वो सर्व करना चाहते हैं, यानी कि जो कंट्री चाहती है जिन्होंने अपॉइंट किया उतने समय तक वो, अ, अपॉइंटिंग मेंबर जो है वो कार्य कर, करते हैं, राइट, यानी कि कंटिन्यू रखते हैं अपनी सर्विसेज को। इसके अलावा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात करें तो non resident board of directors जो होते हैं वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किस पर्पस के लिए, for the direction of the banks general operation. Banks के जो जनरल ऑपरेशन होते हैं उसका, उसको, उसको उसके डायरेक्शन प्रोवाइड कराते हैं। Exercising all powers delegated to it by the board of governor. जो बोर्ड ऑफ गवर्नर जो भी जो देते हैं आदेश वगैरह देते हैं, जो भी फैसला सुनाते हैं, तो उसको, अ, जो है वो पूरा करने का कार्य जो होता है वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का होता है। और इंटरनेशनल एडवाइजरी पैनल की बात करें तो बैंक ने एस्टैब्लिश किया हुआ इंटरनेशनल एडवाइजरी पैनल को किस पर्पस के लिए, कि ये सपोर्ट करती है प्रेसिडेंट को और सीनियर मैनेजमेंट को, राइट, किस, किस पर, अ, अ, जो है वो, अ, एडवाइस देती है, बैंक की स्ट्रेटजी पर एडवाइस देती है, पॉलिसीज पर एडवाइस देती है कि जनरल ऑपरेशन से रिलेटेड जो भी इश्यूज वगैरह आते हैं तो उसको कैसे रिजॉल्व करना है, किस प्रकार से बैंक ग्रोथ करे, किस एरिया में काम करे, फोकस करे, लोन दे, तो उसके बारे में स्ट्रेटजी बना के ये, अ, पैनल प्रोवाइड कराती है, राइट, इस बैंक के प्रेसिडेंट और सीनियर मैनेजमेंट ऑफिशियल्स को, राइट।
तो ये वाली चीज है, तो इसके बारे में आप लोग को एक जानकारी होनी चाहिए। ये है पूरा ओवरऑल टॉपिक AIIB से रिलेटेड। अब बात करेंगे सिटी इनोवेशन एक्सचेंज के बारे में। तो ministry of housing and urban affair जो है इन्होंने लॉन्च किया है सिटी इनोवेशन एक्सचेंज को। अब गाइस देखो, कंटिन्यूअसली आप लोग देख रहे हैं कि सिटीज के डेवलपमेंट से रिलेटेड बहुत सारे जो है वो टॉपिक्स हम लोग को Current Affairs में देखने को मिल रहा है। तो मेरा आप लोगों से एक टास्क है, अभी मैं आपको जो अलॉट कर रहा हूं वो ये है कि अर्बन लोकल अथॉरिटीज या अर्बन लोकल बॉडीज जो हैं, लक्ष्मीकांत इंडियन पॉलिटी में आप म्युनिसिपैलिटीज का चैप्टर देखोगे तो उसमें अर्बन लोकल बॉडीज के बारे में मेंशन्ड है। तो आप लक्ष्मीकांत इंडियन पॉलिटी उठाइए और म्युनिसिपैलिटीज का चैप्टर जो है वो पढ़ डालिए, क्योंकि उसमें अर्बन लोकल बॉडीज के बारे में मेंशन्ड है और अर्बन लोकल बॉडीज के बारे में बहुत ज्यादा जो है वो news हमें देखने को मिल रही है। तो इस प्रकार से आपको स्टैटिक पोर्शन अपना कवर करना है। तो ministry of housing and urban affairs ने ये लॉन्च किया है CIX को। ये CIX है क्या? तो ये कनेक्ट करेगी सिटीज को इनोवेटर्स के साथ, राइट, और जितने भी नेशनल इकोसिस्टम है और, uh, uh, to design innovative solution for their pressing challenges, यानी कि जो इनोवेटर्स वगैरह जो है वो सिटीज के लिए नए नए इनोवेशंस को डिजाइन करें। जो भी इशू सिटीज के अंदर आ रहा है तो उस पर स्मार्ट सोल्यूशन जो है वो लेकर आए, नए नए इनोवेशन लेकर आए। तो इनोवेटर्स के साथ कनेक्ट करने के लिए CIX हमें देखने को मिल रही है। ये प्लेटफॉर्म जो है it will ease the discovery, design and validation of solution through a robust, transparent and user-centric process that will reduce barrier for innovators and cities to discover fitting solution। यानी कि ये प्लेटफॉर्म कैसे मदद करेगा? तो ये प्लेटफॉर्म जो है वो इनोवेटर्स को कनेक्ट करने की बात कर रहा है। तो इनोवेटर्स जो हैं वो अपने अपने सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड कराएंगे कि उनके पास किस प्रकार के समाधान है, किस प्रकार के सोल्यूशन है, जिससे कि जो अर्बन लोकल अथॉरिटीज जो है, जो सिटीज को डेवलप करने का काम करती है, राइट, उनके पास वेरियस सोल्यूशन आ जाएंगे और रोबस्ट और एक्सपर्ट्स के सोल्यूशन आएंगे, जिससे कि वो डायरेक्टली डील कर सकेंगे और सिटी के लिए जो भी चीज बेटर है उसको डिसाइड करके फिर वो फर्दर काम आगे बढ़ा सकेंगे। तो ये इसमें ये सब फायदा होगा, हमें देखने को मिलेगा। And built on the concept of open innovation, the platform will help in the flow of ideas. वही चीज मैंने आपको बताई कि इसमें आइडियाज जो है वो इनोवेटर्स प्रोवाइड कराएंगे। Outside in and inside out, यानी कि बाहर से अंदर भी, मतलब अंदर से बाहर भी आइडियाज आएंगे, बाहर से अंदर भी आइडियाज आएंगे। मतलब कि जो अथॉरिटीज हैं वो भी बताएंगी कि किस प्रकार की चीजें जो है वो क्रिएटर्स, इनोवेटर्स जो है वो क्रिएट करें, राइट, और आइडियाज देंगी अथॉरिटीज भी कि किस प्रकार की बनाई जा सकती है, और बाहर से आइडिया जो है वो इस प्लेटफॉर्म के अंदर आएंगे, जिससे कि एक अच्छा सिस्टम जो है वो क्रिएट किया जा सकेगा बेटर सिटी के, बेटर अर्बन एरियाज के गवर्नेंस के लिए, राइट, और डेवलपमेंट के लिए। तो ये चीज बताई जा रही है। Enhancing the skills and capacity required to deliver smart urban governance, वही चीज जो मैंने अभी समझाई वही यहां पर आ गई है, राइट। बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, सिटीज के बेहतर प्रशासन के लिए ये प्लेटफॉर्म काफी मददगारी होने वाला है।
इस प्लेटफॉर्म के महत्व की बात करें गाइस, तो ये प्लेटफॉर्म जो है वो सभी citizen organisations, academic, businesses, government को एक साथ लेकर आएगा कि एक साथ मिलकर फ्यूचर अर्बन इंडिया के सोल्यूशन लेकर आए, राइट, कि आने वाले समय में सिटीज को किस प्रकार से स्मार्ट बनाना है, किस प्रकार से अच्छे सोल्यूशन जो भी चैलेंजेस हैं उस पर लेकर आए जा सकते हैं। तो इस पर ये चर्चा होगी, बातचीत होगी, एक अच्छा प्लेटफॉर्म ये हमें देखने को मिलेगा। Platform will help cities in adopting solution that will enhance the quality of life for their residents. वही चीज मैंने आपको बताई कि जो सिटीज में जो लोग रह रहे हैं, रेसिडेंट्स जो है, सिटीजन जो है, तो उनको बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है वो मिल सकेगी, राइट, इस इनिशिएटिव के थ्रू, क्योंकि नए नए मतलब स्मार्ट सोल्यूशन जो है वो इसके थ्रू आ सकेंगे ना, मिल सकेंगे अथॉरिटीज को। Moreover it will significantly improve ease of doing business, तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी इंप्रूव करेगी, क्योंकि इनोवेटर्स को अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी काम करने के लिए डायरेक्टली, राइट, सरकार के साथ। It will also be a significant addition to the growing innovation ecosystem. तो ऑब्वियस ही बात है कि जब लोग बाग जो है वो नए नए इनोवेटिव आइडिया देंगे तो इनोवेशन इकोसिस्टम भी हमारी कंट्री में ग्रो होगा, बढ़ेगा, राइट, और, और इनोवेटिव प्रैक्टिसेस को बढ़ा देगा ये, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलेगी और इससे अच्छे सोल्यूशन जो है वो मिलेंगे अथॉरिटीज वगैरह को, और आने वाले समय में मतलब एक बेटर गवर्नेंस के लिए अच्छी सिटी जो है वो तैयार हो पाएगी, राइट। तो ये चीजें हैं। और पेपर टू से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। गाइस, बताया जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश के जो स्नो लेपर्ड होते हैं, हिम तेंदुए जो होते हैं, तो उन पर एक साइंटिफिक स्टडी हुई है, तो इसी पर ही हम चर्चा करेंगे। हिमाचल प्रदेश का जो हाई अल्टीट्यूड, जो हिली टेरेन जो एरिया होता है, ऊंचाई वाला जो एरिया होता है, वहां पर 73 स्नो लेपर्ड्स, स्नो लेपर्ड का साइंटिफिक नेम क्या है? पैंथेरा यूनिसिया। तो इन पर अभी एक रिसेंटली साइंटिफिक स्टडी जो है वो कंडक्ट हुई है। स्नो लेपर्ड का जो हैबिटेट जो होता है, हैबिटेट क्या होता है? पर्यावास, यानी कि जिस एरिया पर ये लेपर्ड्स रहते हैं, तो ये हायर हिमालयन एरियाज पर रहते हैं, ऊंचाई पर रहते हैं, ठंडी वाले एरिया पर रहते हैं। स्नो लेपर्ड नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए, राइट। ट्रांस हिमालयन लैंडस्केप पे रहते हैं। पांच राज्य जो हैं, जम्मू एंड कश्मीर हालांकि अब यूटी हो गया है, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, तो यहां पर ये स्नो लेपर्ड हायर एल्टीट्यूड वाले एरियाज पर पाए जाते हैं। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में स्नो लेपर्ड का जो एरिया है ये हम लोग को लाहुल स्पीति और किन्नौर पर देखने को मिलता है। इसके अलावा और भी कुछ एरियाज हैं जो हम लोग को, जैसे शिमला, कुल्लू, चंबा, कंगरा, तो यहाँ पर भी ये स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं, मिल जाते हैं, राइट। और ज़्यादातर ये ऐसे एरिया है जो कि रिमोट एरिया है, यानी कि दूर दराज के एरिया हम लोग को देखने को मिलते हैं, यानी कि यहाँ पर बड़ी मुश्किलें होती हैं आने जाने में, राइट। मतलब सर्दियों में इन क्षेत्रों तक पहुँचने के लिए बहुत चुनौतियों का सामना जो है वो फेस करना होता है, क्योंकि सर्दियों के समय पे रोड्स ब्लॉक हो जाते हैं स्नो फॉल वगैरह के कारण। और स्टडी के तहत जो सुझाव दिए गए हैं, सजेशन दिए गए हैं, तो उसमें बताया गया है कि यदि स्थानीय समुदाय, लोकल कम्युनिटी जो है, अगर समुदाय की चिंताओं को संरक्षण योजना में शामिल कर लिया जाए तो संरक्षण प्रयासों में ये सर्वाधिक मजबूत सहयोगी साबित हो सकते हैं। स्ट्रॉन्गेस्ट अलायंस बन सकती हैं लोकल कम्युनिटीज, यानी कि आसपास में रहने वाली जो कम्युनिटी है, अगर उनको शामिल कर लिया जाए कंजर्वेशन प्लान में, कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स वगैरह में, राइट, इन स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट करने के प्रोजेक्ट्स में अगर लोकल कम्युनिटी को शामिल कर लिया जाए तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये बन सकता है प्रोजेक्ट को बेटर बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए, राइट। स्नो लेपर्ड इंडिया के अंदर किस प्रकार से इनका कंजर्वेशन हमें देखने को मिलता है, तो इंडिया में स्नो लेपर्ड का जो कंजर्वेशन होता है वो प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड पीएसएल के थ्रू हमें देखने को मिलता है, प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड के थ्रू देखने को मिलता है। इंडिया ने तीन बड़े लैंडस्केप जो है वो आइडेंटिफाई किए हैं। इसमें हेमिस स्पीति जो है वो लद्दाख पर हमें देखने को मिलता है और हिमाचल प्रदेश में ये फैला हुआ है। नंदा देवी का जो लैंडस्केप है, नंदा देवी गंगोत्री का जो लैंडस्केप ये उत्तराखंड में है, और कंचनजंगा तवांग का जो ये लैंडस्केप है ये सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश में फैला हुआ है। तो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, इसकी अगर हम बात करें तो ऐसे तीन लार्ज लैंडस्केप है, तीन बड़े लैंडस्केप है जहां पर ये तेंदुए पाए जाते हैं, स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं। और प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड जो है वो लॉन्च किया गया था 2009 में, किस पर्पस के लिए कि इंक्लूसिव और पार्टिसिपेटरी अप्रोच के थ्रू स्नो लेपर्ड्स को और उनके हैबिटेट को, यानी कि जिस एरिया पर वो रहते हैं उसको प्रोटेक्ट करना है, कंजर्व करना है। और स्नो लेपर्ड जो है गाइस ये 21 क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीसीज की की जो लिस्ट है, इनकी जो सूची है, उस पर ये स्नो लेपर्ड भी आते हैं, जिन पर ministry of environment forest and climate change जो है वो रिकवरी प्रोग्राम चलाती है, राइट। तो रिकवरी प्रोग्राम स्नो लेपर्ड पर भी हमें देखने को मिलता है, राइट। तो ये चीज है। और इसके संरक्षण की अगर हम लोग बात करें, प्रोटेक्शन की अगर हम लोग बात करें, तो इनको वल्नरेबल जो है वो रखा गया है आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर, वल्नरेबल कैटेगरी में इनको रखा गया है स्नो लेपर्ड को। और Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल वन में ये स्नो लेपर्ड आते हैं। इवन CITES की बात करें, convention on international trade in endangered species की बात करें और कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज की बात करें, तो इसमें भी इनको प्रोटेक्शन जो है वो शामिल है, राइट। इसके अलावा इंडिया के द्वारा किस प्रकार के कंजर्वेशन एफर्ट जो है वो लगाए गए थे, तो प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं कि इंडिया में ये हम लोग को एफर्ट देखने को मिलते हैं। इसके अलावा सिक्योर हिमालय करके एक है global environment facility, United Nation development programme funded project ये हम लोग को देखने को मिलता है। यूएनडीपी का फंड जो है वो इस प्रोजेक्ट पर हमें देखने को मिलता है कि लोकल कम्युनिटीज की मदद से जो है वो इनके इनका जो हैबिटेट है, इनका जो एरिया है, जिस एरिया पर ये रहते हैं, तो उसको प्रोटेक्ट किया जा सकता है, इन स्नो लेपर्ड्स को प्रोटेक्ट किया जा सकता है। और ये प्रोजेक्ट जो है वो आज की डेट में चार स्नो लेपर्ड रेंज स्टेट जो है, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, तो यहाँ पर ये चल रहा है, राइट। तो ये चीज़ है। तो ये सब कुछ बेसिक से फैक्ट है इससे रिलेटेड जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए स्नो लेपर्ड से रिलेटेड। अब बात की जा रही है नेशनल साइंस डे के बारे में, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के बारे में। तो कब मनाया जाता है, तो आपको 28 फरवरी ध्यान में रखना है। नेशनल साइंस डे इंडिया के अंदर 28 फरवरी को मनाया जाता है।
और ये जो दिवस है ये रमन इफेक्ट, रमन इफेक्ट की खोज की स्मृति में मनाया जाता है, कमेमोरेट किया जाता है डिस्कवरी ऑफ रमन इफेक्ट को, और जिसके लिए सर सीवी रमन को वर्ष 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। रमन इफेक्ट जो है वो किसका है? सर सीवी रमन जी का, और इस रमन इफेक्ट के लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला हुआ है। तो रमन इफेक्ट की जो खोज हुई थी तो उसी पर ही बेस्ड नेशनल साइंस डे हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। और पहला नेशनल साइंस डे सेलिब्रेट किया गया था 28 फरवरी 1987 को। इसकी जो इस बार की थीम है वो है future of STI impacts on education skills and work. STI का भविष्य, शिक्षा, कौशल और काम पर प्रभाव। तो ये इसकी थीम हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। और रमन इफेक्ट की बात करें गाइस तो स्पेक्ट्रोस्कोपी का ये फिनोमेना हम लोग को देखने को मिलता है, जिसको सर चंद्रशेखर वेंकटा रमन के द्वारा 1928 में डिस्कवर किया गया था, इसकी खोज की गई थी। अब देखो रमन इफेक्ट जो होता है वो क्या होता है? Inelastic scattering of light. Light जो है वो स्कैटर कर जाती है। आपने बचपन में साइंस वगैरह में पढ़ा हुआ है कि एक बीम ऑफ लाइट जो है वो आती है, लाइट की बीम आती है और वो डिफ्लेक्ट हो जाती है जो है वो by molecules after passing through a transparent medium. Transparent medium से पास होकर वो डिफ्लेक्ट हो जाती है, राइट। रेनबो वाली लाइट नहीं हमें देखने को मिलती कि बचपन में आपने साइंस वगैरह में पढ़ा ही हुआ है इस चीज के बारे में। तो ये वाला जो फिनोमेना होता है ना इस प्रकार का, ये, इस, ये रमन इफेक्ट होता है कि जो रमन इफेक्ट है वो इस फिनोमेना को एक्सप्लेन करता है कि किस प्रकार से ये जो एक लाइट की बीम जो है वो स्कैटर कर जाती है और अलग-अलग रेज इस प्रकार की हमें देखने को मिलती है। और काफी सारे केमिस्ट और फिजिसिस्ट जो है वो रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी का उपयोग करते हैं इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए डिफरेंट मटेरियल और उनकी टेंडेंसी की लाइट को स्कैटर करने की, यानी कि अलग-अलग जो मटेरियल है किस प्रकार से लाइट को स्कैटर कर सकते हैं, तो उसको स्टडी करते हैं अलग-अलग साइंटिस्ट इस रमन स्पेक्ट्रोस्कोपी की मदद से, ठीक है। तो ये चीज है। अब बात करेंगे technical education quality improvement programme की, TEQIP के बारे में अब डिस्कस करेंगे। तो बताया जा रहा है कि मार्च के एंड में, मार्च के अंत में तकनीकी शिक्षा गुणवत्ता सुधार कार्यक्रम, ये जो TEQIP जो है technical education quality improvement programme, इसका फुल फॉर्म देखो, technical education quality improvement programme, जो टेक्निकल एजुकेशन है उसकी क्वालिटी को इंप्रूव करने का ये प्रोग्राम है, तो ये समाप्त हो रहा है। और इसके साथ ही 1200 से ज्यादा जो असिस्टेंट प्रोफेसर जो है उनको नौकरी से, मतलब नौकरी उनको छोड़नी पड़ेगी, नौकरी से बाहर हो जाएंगे वो लोग। और कुछ ग्रामीण कॉलेजेस में भी लगभग शिक्षकों के आधे स्थान रिक्त हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। तो आगे की कार्रवाई की बात करें, अब आगे क्या करना है, इस प्रकार से नौकरी जो है वो छूट जाएगी असिस्टेंट प्रोफेसर्स की। तो केंद्र सरकार द्वारा तकनीकी शिक्षा में सुधार के लिए कुछ इसी तरह के उद्देश्यों के साथ अपनी स्वयं की मेरिट परियोजना, मेरिट परियोजना तैयार की जा रही है, लेकिन मौजूदा परियोजना के तहत नियोजित शिक्षकों के लिए तब तक बहुत देर हो सकती है। तो अभी जैसे कि इस प्रोग्राम, ये प्रोग्राम खत्म हो जाएगा तो फिर काफी सारे असिस्टेंट प्रोफेसर जो है उनकी नौकरी चली जाएगी। अब सरकार एक मेरिट प्रोग्राम पर भी काम कर रही है कि नौकरी जो है वो मिल सके असिस्टेंट प्रोफेसर्स को, बट उसमें काफी समय लग जाएगा, ये चीज बताई जा रही है। अब थोड़ी सी डिस्कस कर, कर लेते हैं ये technical education quality improvement programme के बारे में, TEQIP के बारे में बात कर लेते हैं। तो वर्ष 2012 में ministry of human resource and development, मानव संसाधन और विकास मंत्रालय द्वारा इस परियोजना की शुरुआत की थी, राइट। इस प्रोग्राम को शुरू किया गया था। और इस प्रोग्राम का मेन उद्देश्य क्या है, तो ये परियोजना जो है वो विश्व बैंक की सहायता से शुरू की गई थी। कार्यक्रम का जो उद्देश्य है वो है कि भारत में निम्न आय वाले राज्यों और विशेष श्रेणी राज्यों यानी कि लो इनकम स्टेट्स और स्पेशल कैटेगरी स्टेट जो इंडिया में है, तो वहां पर टेक्निकल एजुकेशन की क्वालिटी में इंप्रूवमेंट लेकर आना, क्वालिटी ऑफ टेक्निकल एजुकेशन को ओवरहॉल करना, सुधार उसमें लेकर आना, इंप्रूवमेंट लेकर आना, राइट। और मेजर्स क्या-क्या लिए गए थे इस प्रोग्राम के थ्रू, तो इंस्टीट्यूशन बेस्ड मेजर लिए गए थे, जैसे कि एनबीए, एनबीए के माध्यम से पाठ्यक्रमों की मान्यता यानी कि एक्रेडिटेशन प्रोवाइड किया गया था एनबीए के थ्रू कोर्सेज को। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, गवर्नेंस के रिफॉर्म जो है वो लाए गए थे, प्रक्रिया सुधार की गई थी, डिजिटल इनिशिएटिव इसमें शामिल किया गया था, और इसके अलावा ऑटोनॉमी जो कॉलेजेस की हैं उनको सिक्योर किया गया था, राइट। इसके अलावा स्टूडेंट बेस्ड किस प्रकार के मेजर्स लिए गए थे, तो शिक्षा गुणवत्ता में सुधार लाया गया था, quality of teaching, teachers training, equipping the classrooms, revision of syllabus, industry interaction, compulsory internship for students, training the student in industry relevant skill, preparing them for GATE exam etcetera. तो स्टूडेंट को इस प्रकार से मदद मिली थी कि क्लासरूम अच्छी क्वालिटी के कर दिए गए थे, सिलेबस एक अच्छा लाया गया था, इंडस्ट्रीज को जिस प्रकार की स्किल्स की आवश्यकता है वैसी स्किल्स के बारे में नॉलेज, इंफॉर्मेशन या स्किल्स प्रोवाइड की जा रही थी स्टूडेंट्स को, जिससे कि स्टूडेंट जो है वो यूनिवर्सिटी से निकलने के बाद उनको तुरंत जो है वो जॉब मिल सके, राइट। तो ये सब चीजें इसकी हमें देखने को मिलती है technical education quality improvement programme की। तो ये बस बेसिक से फैक्ट्स हैं जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। P S L V C fifty one launch हुआ है, इसके बारे में बात करेंगे। ये एक ऐसा लॉन्च हमें देखने को मिला है जिस लॉन्च के दौरान मोदी जी की फोटो स्पेस में भेजी गई है और भगवत गीता की कॉपी भी एसडी फॉर्म में स्पेस में भेजी गई है, एसडी कार्ड फॉर्म में स्पेस में भेजी गई है। P S L V C fifty one जो है गाइस सक्सेसफुली लॉन्च हुआ है इसरो के द्वारा रिसेंटली। फिफ्टी थर्ड फ्लाइट हम लोग को इसरो के इस लॉन्च व्हीकल की P S L V C fifty one की देखने को मिल रही है। पहला ऐसा डेडिकेटेड मिशन है ये, अपने न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के कमर्शियल आर्म का पहला मिशन है। ये मिशन जो है ये स्पेस फ्लाइट इनकॉर्पोरेशन जो यूएसए की है तो उसके साथ एक कमर्शियल एग्रीमेंट किया था, उसके तहत ये हुआ था, राइट। इसके अलावा सैटेलाइट्स कौन सी कौन सी भेजी गई हैं इसमें, आ, आ, इस पर्टिकुलर मिशन में, तो 19 सैटेलाइट्स यहां पर भेजी गई हैं, जिसमें ब्राजील की ऑप्टिकल अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है अमेजोनिया 1, यानी कि ये ब्राजील की सैटेलाइट, और 18 को पैसेंजर सैटेलाइट्स हमें देखने को मिल रही है। इनमें से 5 सैटेलाइट इंडिया की है और 13 यूएसए की बताई जा रही है। अमेजोनिया 1 की सबसे पहले बात करें गाइस, तो ये पूरी तरह से ब्राजील में बनाई गई पहली ऐसी सैटेलाइट हमें देखने को मिल रही है जो कि अमेज़न फॉरेस्ट को मॉनिटर करने में मदद करेगी। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर एक आंसर लिखकर बताएं कि अमेज़न फॉरेस्ट कौन सी कौन सी कंट्रीज के में हमें देखने को मिलता है, कि किस किस कंट्री के साथ शेयर करता है अमेज़न फॉरेस्ट। इसके अलावा अमेजोनिया 1 की अगर हम लोग बात करें गाइस, तो ये अमेजोनिया 1 जो है ये 758 किलोमीटर पर जो है वो भेजी गई है सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट में। और ये सैटेलाइट जो इंडिया से भेजी गई है वो Satish Dhawan sat S D S A T हमें देखने को मिल रही है, जिसको स्पेस किड्स इंडिया के द्वारा बनाया गया है। और इस सैटेलाइट के टॉप पैनल पर हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की फोटो लगाकर भेजी गई है। और ये फोटो इसलिए लगाई है क्योंकि आत्मनिर्भर भारत को बेसिकली वो करने के लिए, बताने के लिए कि हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने जो ये आत्मनिर्भर भारत जो इनिशिएटिव लेकर आया, उसी के थ्रू जो ये पूरी तरह से इंडिया में जो बनाई गई जो ये सैटेलाइट और इस प्रकार के जो मिशन देखने को मिल रहा है, तो उसको संबोधित करते हुए ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की फोटो लगाकर भेजा गया है। नैनो सैटेलाइट जो है गाइस ये भेजी गई है जो कि स्टडी करेगी रेडिएशन लेवल स्पेस के वेदर को और लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को डेमोन्स्ट्रेट करेगी ये नैनो सैटेलाइट, वो भेजी गई है। और यूनिटी सेट की बात करें गाइस, तो यूनिटी सेट 3 सैटेलाइट का कॉम्बिनेशन है, राइट। और ये रेडियो रिले सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड कराने के ऊपर बेस्ड यूनिसेट हमें, यूनिटी सेट हमें देखने को मिल रही है। और एक और सैटेलाइट है जिसको डीआरडीओ के द्वारा भेजा गया है। इवन एसडी कार्ड के, के माध्यम से में भगवत गीता भी जो है वो भेजी गई है, राइट। और भगवत गीता को भेजने का के पीछे का जो कारण है वो मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूँ कि हुआ क्या है कि और भी काफी सारी कंट्रीज हैं जो कि अपनी जब भी सैटेलाइट भेजती हैं तो उसके साथ वो बाइबल भी भेजती हैं, तो दूसरी कंट्री को देखते हुए ये भगवत गीता भी भेजी गई है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर बताई जा रही है। और पीएसएलवी क्या है तो इस पर अपन थोड़ी सी चर्चा करते हैं। Polar satellite launch vehicle India में पूरी तरह से बनाया गया ये लॉन्च व्हीकल है, इसरो के द्वारा इसको बनाया गया है और ये मीडियम लिफ्ट लॉन्चर्स की कैटेगरी में आता है, राइट। और ये काफी सारे ऑर्बिट्स तक पहुंच सकता है जिसमें जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट मौजूद है, लो अर्थ ऑर्बिट मौजूद है, पोलार सन सिंक्रोनस ऑर्बिट मौजूद है। और सभी ऑपरेशन जो पीएसएलवी के हम लोग को देखने को मिलते हैं इसको कंट्रोल किया जाता है सतीश धवन स्पेस सेंटर श्री हरिकोटा से, राइट। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। पीएसएलवी और जीएसएलवी में क्या डिफरेंस है तो उसके बारे में ऑलरेडी पहले कई बार मैं आप लोग को एक्सप्लेन कर चुका हूं। तो इंडिया के दो ऑपरेशनल लॉन्चर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, पीएसएलवी और जीएसएलवी। तो पीएसएलवी की बात करें गाइस तो इसको डेवलप किया गया है लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट को पोलार और सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में लॉन्च करने के लिए, और तब से लेकर इसने जियोसिंक्रोनस, लूनार और इंटरप्लानिटरी स्पेसक्राफ्ट को भी सक्सेसफुली लॉन्च किया है। और जीएसएलवी की बात करें गाइस तो ये किस पर्पस के लिए डेवलप की गई है? जो हैवियर इनसेट क्लास की जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट्स होती हैं उनको ऑर्बिट में लॉन्च करने के पर्पस के लिए इसको बनाया गया है, राइट। और इसके थर्ड और फाइनल स्टेज में जीएसएलवी उपयोग करती है indigenously developed cryogenic upper stage का, यानी कि फ्यूलिंग पर्पस के लिए इंडिया में बनाए गए, अ, जो टेक्नोलॉजी है उसका उपयोग करती है जीएसएलवी। तो ये चीज है जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए पीएसएलवी, जीएसएलवी के बारे में बेसिक से फैक्ट्स, राइट। और सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे गाइज आज के, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं अगर अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा। आज कोई आपके लिए होमवर्क नहीं है, बीच में मैंने कुछ आपको टास्क दिए हैं वो लेक्चर के दौरान, तो उसको पूरा जरूर कीजिएगा। और आपको मैं पीडीएफ पेड पैकेज के बारे में बता देता हूँ, तो मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में आपको जो ये डेली लेक्चर्स आते हैं तो इनकी आपको पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, इनके हैंड आउट नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, और आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है मटेरियल का आपके रिवीजन के लिए, राइट, वीकली रिवीजन के लिए, और फिर आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में, राइट। और इससे रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए अगली स्लाइड में पूरी जानकारी मेंशन्ड है। और भी अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है इन पे, पेड पैकेज को ज्वाइन करने से रिलेटेड तो आप मुझे nine seven one three two eight two eight three eight इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं, राइट। और मतलब इस नंबर पर, बट कॉल मत करना, एसएमएस के थ्रू या व्हाट्सएप के थ्रू या टेलीग्राम के थ्रू मैसेज कर देना, मैं आपको विद इन 24 आवर्स रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो चलो फिर अब हम लोग मिलेंगे कल के लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.